नमस्कार, आप सभी का स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। हम पढ़ रहे हैं कक्षा छः की हिंदी की पाठ्यपुस्तक basant bhag 1 का तेरहवां पाठ। पाठ का शीर्षक है मैं सबसे छोटी हूँ। यह पाठ सुमित्रा नंदन पंत जी द्वारा लिखी गई एक कविता है, जिसमें कवि ने छोटी सी बच्ची के माध्यम से सबसे छोटे होने की कल्पना की है। क्योंकि जब हम बहुत छोटे होते हैं तो हमें अपने माता-पिता या अपने बड़ों का बहुत ज़्यादा प्यार और अटेंशन मिलता है, जो बड़े होने पर उतना नहीं रहता है। तो आइए कविता की पंक्तियों के माध्यम से कवि की भावनाओं को समझने की कोशिश करते हैं। मैं सबसे छोटी हूँ, तेरी गोदी में सोऊं, तेरा अंचल पकड़ पकड़ कर फिरूं सदा माँ तेरे साथ, कभी न छोड़ूं तेरा हाथ। बड़ा बनाकर पहले हमको, तू पीछे छलती है मात, हाथ पकड़ फिर सदा हमारे साथ नहीं फिरती दिन रात। अपने कर से खिला धुला मुख, धूल पोंछ सज्जित कर गात, थमा खिलौने नहीं सुनाती हमें सुखद परियों की बात। ऐसी बड़ी न होऊं मैं, तेरा स्नेह न खोऊं मैं, तेरे आंचल की छाया में छिपी रहूँ निष्प्रह निर्भय, कहूँ दिखा दे चंद्रोदय। प्रस्तुत कविता में सुमित्रा नंदन पंत जी छोटी बच्ची के माध्यम से कह रहे हैं, मैं सबसे छोटी हूँ, तेरी गोदी में सोऊं। माँ, मैं सबसे छोटी हूँ और तेरी गोदी में सोई रहूँ। तेरा अंचल पकड़ पकड़ कर फिरूं सदा माँ तेरे साथ। जिस तरह छोटे बच्चे अपनी माँ का आंचल पकड़कर उनके आगे पीछे उनके साथ चलते रहते हैं, उसी तरह वह छोटी बच्ची भी अपनी माँ का आंचल पकड़ पकड़ कर उनके साथ चलना चाहती है। कभी न छोड़ूं तेरा हाथ, और कभी भी अपनी माँ का हाथ नहीं छोड़ना चाहती है। बड़ा बनाकर पहले हमको, तू पीछे छलती है मात। अब प्रस्तुत पंक्तियों के माध्यम से छोटी बच्ची अपनी माँ से शिकायत कर रही है, तुम पहले हमको बड़ा बनाती हो, पाल पोस कर बड़ा करती हो, तू पीछे छलती है मात, और उसके बाद पीछे यानी कि उसके बाद तुम हमें छलती हो, यानी कि तुम उस तरह का व्यवहार हमारे साथ नहीं करती हो, यानी कि अपने इस हाथ पकड़कर हमारे साथ हमेशा दिन रात नहीं चलती हो जिस तरह से तुम बचपन में चलती हो, तो इस प्रकार से तुम हमें छल रही हो। अपने कर से खिला धुला मुख, धूल पोंछ सज्जित कर गात, थमा खिलौने नहीं सुनाती हमें सुखद परियों की बात। जिस तरह तुम बचपन में अपने कर अर्थात अपने हाथ से हमें खिलाती थी, धुला मुख हमारे मुंह को धुलाती थी, धूल पोंछ हमारे कपड़ों की या हमारे बदन की धूल को पोंछ कर सज्जित कर गात, और हमारे गात गात अर्थात शरीर को क्या करती थी? सज्जित करती थी। थमा खिलौने नहीं सुनाती हमें सुखद परियों की बात। बचपन में तुम हमारे हाथों में खिलौने थमाती थी और हमें सुखद परियों की बात सुनाती थी, लेकिन अब ये सब चीज़ें तुम नहीं करती हो। इस प्रकार तुम हमें क्या कर रही हो? छल रही हो। ऐसी बड़ी न हो मैं, तेरा स्नेह न खोऊं मैं, तेरे आंचल की छाया में छिपी रहूँ निस्पृह निर्भय, कहूँ दिखा दे चंद्रोदय। तो ये छोटी बच्ची कह रही है कि ऐसी बड़ी मैं नहीं होना चाहती हूँ जिस बड़े हो जाने पर मुझे मेरी माँ का स्नेह, प्रेम या सानिध्य ना मिले। ऐसा बड़ा होना मुझे नहीं चाहिए या ऐसे बड़े होने की मुझे बिल्कुल भी इच्छा नहीं है जिसमें तेरा स्नेह प्रेम ना हो, तेरा सानिध्य ना हो, और तेरे स्नेह को मैं नहीं खोना चाहती हूँ। तेरे आंचल की छाया में छिपी रहूँ निस्पृह निर्भय। तेरे आंचल की छाया में मैं हमेशा निस्पृह यानी कि बिना किसी इच्छा के, निर्भय अर्थात बिना डर के छिपी रहूँ। कहूँ दिखा दे चंद्रोदय, और तुमसे कहूँ कि मुझे चंद्रोदय अर्थात चंद्रमा का उदय होते हुए दर्शन करा दो। इस तरह से इस कविता के माध्यम से कवि ने छोटी बच्ची के माध्यम से एक बच्चे की इच्छा को व्यक्त किया है। आशा है आप लोगों को पाठ का भाव समझ में आया होगा। धन्यवाद।